नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana online for you पर। आज फिर आप सभी के लिए एक बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं तो आपको बता दें कि पूरे भारत देश में दो बड़े नियम लागू होने जा रहे हैं। जी हाँ, जिनकी वजह से आपकी पेंशन अटक सकती है। तो वह कौन-कौन से नियम हैं उसके बारे में तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। अब चाहे आपकी वृद्ध अवस्था पेंशन हो या फिर आप divyang pension का लाभ ले रहे हो या फिर आपकी vidhwa pension हो, आप कोई सी भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं, आपके लिए यह जानकारी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है। अगर आप यह नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आपकी पेंशन आप तक नहीं पहुंच पाएगी। तो कौन-कौन से बदलाव सरकार करने जा रही है, चलिए जान लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया आप अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो Yojana Online 4u चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको जो भी जानकारी दी जाएगी वह सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाएगी। तो चलिए समय खराब ना करते हुए आपको पूरी जानकारी देते हैं। देखिए, पेंशन धारकों के लिए सरकार की तरफ से ताज़ा अपडेट जारी किया गया है। पेंशन योजनाओं को लेकर आए दिन कोई न कोई नियम बदलता रहता है। अगर आप एक पेंशन लाभार्थी हैं तो आप भी यह भली भांति जानते होंगे कि सरकार पेंशन को लेकर तत्पर रहती है और किसी न किसी नियम में बदलाव करती है या फिर कोई नया नियम भी लागू कर देती है, जिससे कि सही और ज़रूरतमंद पेंशन लाभार्थी तक पेंशन का पैसा पहुंचता रहे। अब अगर आप की चाहे vidhwa pension हो, divyang pension का लाभ ले रहे हो या फिर आप वृद्धावस्था पेंशन का लाभ ले रहे हो, तो आपको अब दो नियमों की जानकारी, यानी कि जो सरकार लागू होने जा रही है, इन नियमों की जानकारी आपको होना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, जिन नियमों जिन नागरिकों का पेंशन बैंक खाते में नहीं पहुंच पा रहा है, देखिए वैसे तो सरकार ने pension का पैसा जारी कर दिया है, लेकिन जिन पेंशन लाभार्थियों के अकाउंट में पेंशन का पैसा अब तक नहीं पहुंचा है, तो ध्यान रहे कि दोस्तों अब आपकी पेंशन नहीं रुकेगी, क्योंकि आपको इन नियमों का पालन करना होगा। हालांकि कुछ कार्य भी है जो आपको करने होंगे, तभी आपको पेंशन टाइम पर मिलती रहेगी। देखिए, ऐसे समस्त पेंशन ऐसे समस्त पेंशन उपभोक्ताओं को सरकार की तरफ से उनका पैसा एक साथ दिया जा रहा है। अब दोस्तों, इन दो नियमों की जानकारी होने के बाद आपका पैसा आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। यानी कि जब आपको इन नियमों की जानकारी हो जाएगी तो दोस्तों जो भी कार्य इन नियमों से जुड़े हुए हैं वह आप जरूर कराएँगे और वह कार्य करते ही आपके अकाउंट में pension ka Paisa ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। जितना भी आपका पैसा है या फिर रुका हुआ पैसा है वह आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब चाहे वह तीन हज़ार रुपये हैं या फिर आपके छः हज़ार रुपये हैं या फिर आपके नौ हज़ार रुपये, कितने भी पेंशन आपकी रुकी हुई है वह आपको तुरंत ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं कि कौन-कौन से वह दो नियम हैं, उनके बारे में जानते हैं। देखिए, पहला नियम, पेंशन धारकों के लिए पहला नियम आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है। देखिए, सभी पेंशन लाभार्थियों का आधार सत्यापन होना अनिवार्य है। अगर आपका आधार कार्ड पेंशन से लिंक होगा, लिंक नहीं होगा तो आपका पैसा दोस्तों रुक जाएगा। अगर आपने अपने आधार कार्ड का, अपने आधार कार्ड को पेंशन से लिंक करा रखा है या फिर आप आधार कार्ड को पेंशन से लिंक करा लेते हैं तो आपकी पेंशन परमानेंट सही समय पर आपके बैंक खाते में आती रहेगी, कभी भी आपकी पेंशन नहीं रुकेगी। अब दोस्तों, बैंक में आपका पैसा अगर नहीं पहुंच पा रहा है तो आप इन नियमों को जरूर जान लीजिए। देखिए, यह कार्य कॉमन सर्विस सेंटर पर भी जाकर आप करा सकते हैं, जनसेवा केंद्र पर जाकर आप करा सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने आधार कार्ड को दोस्तों आपको अपनी पेंशन से लिंक कराना होगा। सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड अपडेट कराना है। जो भी आपके आधार कार्ड में गलती पाई गई है या फिर अगर आपके आधार कार्ड में कोई गलती है तो पहले आपको अपने आधार कार्ड को सही कराना होगा, उसके बाद आपको वह आधार कार्ड अपनी पेंशन से लिंक कराना होगा। अगर आपके आधार कार्ड में कोई गलती है, अगर आपके आधार कार्ड में कोई गलती है तो आपके और आप वह आधार कार्ड पेंशन में लिंक करा देते हैं तो आपकी पेंशन बंद हो जाएगी, आपको फिर भी पेंशन का लाभ नहीं मिलेगा। ध्यान रहे कि आपके आधार कार्ड में कोई भी गलती ना हो, वही आधार कार्ड आप अपनी पेंशन में लिंक कराएं। पेंशन उपभोक्ताओं को लेकर दूसरा बड़ा नियम जीवन प्रमाण पत्र को लेकर है। जी हाँ, देखिए, हर वर्ष केंद्र के कर्मचारियों को एवं पेंशन धारकों को अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होता है। अगर आप अपनी पेंशन प्राप्त करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी पेंशन ना रुके, तो सालाना दोस्तों आपका जो प्रमाण पत्र है वह आपको जमा करना होगा।
डिजिटल life sartificat आपको जमा करना पड़ेगा। अगर आप यह भी दस्तावेज जमा नहीं करते हैं तो इसकी वजह से भी आपकी पेंशन अटक सकती है, आप फिर से पेंशन से वंचित रह सकते हैं। अब देखिए, आपके बैंक में अगर पेंशन का पैसा नहीं पहुंच पा रहा है तो आप यह कार्य जरूर करिएगा। सभी आम पेंशन लाभार्थी जो पेंशन जो राज्य के केंद्र, जो राज्य के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि आपकी पेंशन, यानी कि आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, आप हरियाणा के निवासी हैं, आप राजस्थान के निवासी हैं या फिर आप दिल्ली के निवासी हैं और आप वहां से पेंशन का लाभ ले रहे हैं, तो एक हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, पच्चीस रुपये, तीन हज़ार रुपये तक पेंशन आप जरूर ले रहे होंगे, क्योंकि हर राज्य में अलग-अलग प्रकार से पेंशन का पैसा ट्रांसफ़र किया जा रहा है। उन्हें अपने बैंक जाकर आधार कार्ड को लिंक कराना अनिवार्य सरकार ने कर दिया है। यानी कि अगर आप समाज कल्याण विभाग की तरफ से पेंशन का पैसा ले रहे हैं तो आपको अपने बैंक में जाकर अपने आधार कार्ड को लिंक करा देना है और आपको यह चेक जरूर कर लेना है कि आपकी डीबीटी, जी हाँ दोस्तों, डीबीटी आपकी एक्टिव है या फिर नहीं। अगर आपकी डीबीटी आपके अकाउंट में एक्टिव होगी तो ही आपको पैसा मिल पाएगा, क्योंकि सरकार जितना भी पैसा समाज कल्याण विभाग की तरफ से देती है वह डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफ़र करती है, यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जाता है। अगर आपका आधार कार्ड बैंक से लिंक नहीं होगा या फिर आपका डीबीटी लिंक एक्टिव नहीं होगा तो आपका पैसा आप तक नहीं पहुंच पाएगा। तथा ऑनलाइन पेंशन की केवाईसी कराना जरूरी सरकार ने कर दिया है। यह कार्य अगर आप करा लेते हैं तो आपका पेंशन का पैसा आपके बैंक खाते में तुरंत पहुंच जाएगा, वरना आपको पेंशन की कोई भी किस्त बैंक में नहीं मिलेगी। तो आपको ध्यान रखना है इन दो नियमों का और इन दो बड़े कार्यों का। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को अभी आप लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।